नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। एक बार फिर से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पटना आने वाले हैं, लेकिन इस बार बैठक बीजेपी के नेताओं संग नहीं बल्कि नीतीश कुमार, ममता बनर्जी समेत चार राज्यों के मुख्यमंत्रियों संग केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बैठक करने वाले हैं। बता दें कि 2024 में लोकसभा चुनाव है और इस चुनाव को महज कुछ महीने ही शेष है। ऐसे में जहां एक तरफ तमाम पॉलिटिकल पार्टीज यानी राजनीतिक दल अपने अपने स्तर पर तैयारियों में लगी हुई है, तो वहीं इलेक्शन कमीशन भी यानी चुनाव आयोग भी तैयारियों में जुट चुका है। अब ऐसे में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पटना आएंगे और पटना में बड़ी बैठक करने वाले हैं और ये बैठक न केवल बीजेपी के तमाम आला नेताओं के साथ होगा, बल्कि ये जो बैठक होनी है इस बैठक में खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी शिरकत करने वाले हैं। पश्चिम बंगाल की जो मुख्यमंत्री यानी ममता बनर्जी वो भी शिरकत करेंगी और इनके अलावे चार और राज्यों के मुख्यमंत्री जो है वो इस बैठक में शिरकत करेंगे और इसकी अध्यक्षता अमित शाह करने वाले हैं। आखिर ये बैठक क्यों बुलाई जा रही है और दस दिसंबर को ये बैठक पटना में ही क्यों रखी गई है, आइए जानते हैं। बिहार की राजधानी पटना में आगामी 10 दिसंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में अहम बैठक होने वाली है। इसमें नीतीश कुमार, ममता बनर्जी समेत चार राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल हो सकते हैं। इस बैठक में बिहार सहित पूर्वी राज्यों के विकास पर मंथन होगा। केंद्र सरकार के निर्देश पर यहां पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक होने वाली है। बिहार में परिषद की यह बैठक पांचवी बार होगी। इसके पूर्व 1958, 1963, 1985 और 2015 में पटना में यह बैठक हो चुकी है। इस मंथन में सभी राज्य अपनी अपनी वर्तमान स्थिति और भविष्य की तैयारी के मद्देनजर बात को रखेंगे। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद में बिहार, झारखंड, ओडिशा और पश्चिम बंगाल भी शामिल है। इस बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह करेंगे। साथ ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक इसमें शामिल होने वाले हैं। राज्य में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक को लेकर गृह विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। गृह विभाग के अपर मुख्य सच-, अपर सचिव अनिमेश पांडे ने विभिन्न विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव को बैठक के ड्राफ्ट एजेंडा पर सामग्री तैयार करने का निर्देश दिया है। साथ ही इसकी सॉफ्टवेयर और हार्ड कॉपी भी विभाग को उपलब्ध करने को कहा गया है। बिहार सरकार के वित्त विभाग, योजना एवं विकास विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, खान एवं भूतत्व विभाग, शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग, समाज कल्याण विभाग, ऊर्जा विभाग, सहकारिता विभाग व अन्य विभाग को जिम्मा दिया गया है। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की पिछली यानी 25वीं बैठक साल 2022 में कोलकाता में आयोजित हुई थी। बैठक से नीतीश कुमार ने किनारा कर दिया था। उन्होंने अपनी जगह तेजस्वी यादव को भेजा था। इस पर राजनीति भी हुई थी। चर्चा उठी थी कि एनडीए से अलग होने के बाद नीतीश कुमार केंद्र सरकार के कार्यक्रमों और बैठकों से किनारा कर रहे हैं। पिछली बैठक में गति शक्ति योजना के तहत राज्यों की हिस्सेदारी, नक्सलवाद के समापन, नशीले पदार्थों के खिलाफ अभियान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उपयोग सहित अन्य लंबित मुद्दों पर विमर्श किया गया था। वहीं इसी साल जून महीने में 17 तारीख को Patna में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की स्थायी समिति की तेरहवीं बैठक का आयोजन किया गया था। इस बैठक की अध्यक्षता बिहार के मुख्य सचिव अपर आमिर सुबहानी ने की थी। इसमें सभी राज्यों के मुख्य सचिव भी शामिल हुए थे। तो देखिए 10 दिसंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पटना आने वाले और राजधानी पटना में ये बड़ी बैठक बुलाई गई है जो जो कि 10 दिसंबर को होने वाली है और इसकी अध्यक्षता खुद केंद्र मंत्री अमित शाह करने वाले हैं, जिसमें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शिरकत करेंगे, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी शिरकत करेंगे। इसके अलावा झारखंड के मुख्यमंत्री और ओडिशा के मुख्यमंत्री भी शामिल होने वाले हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.